आज का जो विडिओ है ये एक प्रैक्टिकल प्रॉब्लम पे जो है बेस्ड है। मेरे एक क्लाइंट हैं, उनके साथ एक बड़ी विचित्र घटना घटी। इनकी शादी हुई करीबन दस साल पहले। अच्छी मैरिड लाइफ जो है बीत रही थी, बट वाइफ को जो है इन्फ्लुएंशियल था उसके इन लॉज का। साथियों नमस्कार, कैसे हैं आप सब लोग? मज़ामा केम छो कसा आहिस। साथियों आज का जो विडिओ है ये एक प्रैक्टिकल प्रॉब्लम पे जो है बेस्ड है। मेरे एक क्लाइंट हैं, उनके साथ एक बड़ी विचित्र घटना घटी। इनकी शादी हुई करीबन दस साल पहले। अच्छी मैरिड लाइफ जो है बीत रही थी। वाइफ को जो है इन्फ्लुएंस था उसके कंसर्न पेरेंटल हाउस का, जिसको लेकर आए दिन उनका इंटरफेरेंस बढ़ता गया और पति और पत्नी के बीच जो है दरारें बढ़ती गई। अब देखो बेसिक नीड क्या है ह्यूमन बॉडी की, वो है sex. अब हस्बैंड को लगा भाई वाइफ नहीं है, तो उसने ये बात जो है अपने फ्रेंड को बताई। अब उसके फ्रेंड ने क्या किया कि उसे उसकी एक महिला मित्र से जो है इंट्रोड्यूस कराया, ये कहते हुए कि ये जो लड़की है ये काफ़ी दुखी है और इसको उसके पति ने जो है छोड़ रखा है और इसको किसी की भीख या मदद नहीं चाहिए, ये खुद गर्ज है, इसका आत्मसम्मान है, स्वाभिमान है, ये कुछ काम करना चाहती है और उसको दो पैसे उसके पेटे मिल जाए ये वो चाहती है। ऐसा कहते हुए उसने अपने मित्र की दोस्ती जो है उस महिला मित्र से करवा दी। अब लगातार इनके बीच फ़ोन कॉल होते रहे, व्हाट्सएप चैटिंग होती रही और ये नज़दीक आना जो है शुरू हो गए। और इस बीच जो है व्यापार भी इनका स्टार्ट हो गया कि कुछ हैंडीक्राफ्ट के आइटम थे वो बना के बेचती और उसको जो है वो सेल आउट करता और पैसे जो है इस लेडी को ला के देता। तो ऐसा करीबन साल डेढ़ साल चलता रहा। बट इतना गहरा रिश्ता इन दोनों के बीच बन चुका था कि अब ये रिश्ता जो है टूवर्ड्स फिजिकल इंटीमेसी की तरफ बढ़ गया। एक दिन ऐसा आया कि ये जब लड़का उस लड़की के घर पर आया तो उसने काफ़ी दुख दर्द वाली बातें जो है बताई और लड़की ने मौके का फ़ायदा उठाकर उसको फिजिकली इंटीमेट किया। और जब लड़की को लगा कि ये असली जीवन साथी मुझे अब मिल चुकी है, अब ये मुझे सारे शारीरिक सुख जो है देने वाली है, तो ये सीक्वेंस जो है चलता रहा कई लंबे समय तक। और अल्टीमेटली लड़की ने जो है फिर लड़के से एक दिन कहा कि भाई मुझे दस लाख रुपए चाहिए। लड़के ने कहा मैं नहीं दूंगा, तो उसने कहा कि मैं तुम्हारे ऊपर केस कर दूंगी बलात्कार का। लड़के ने कहा भाई क्यों मजाक करती हो। And initially he took the entire scenario as a casual joke, पर धीरे धीरे लड़की की हिम्मत जो है बढ़ गई और उसने फिर अपने किसी सलाहकार को भी जो है इस केस में इंट्रोड्यूस किया और लेटर ऑन उसने एक व्यक्ति को इंट्रोड्यूस किया जो और कोई नहीं उसका पति था। ये बात सुनते ही उस व्यक्ति के जो है होश उड़ गए कि उसके साथ जो है एक बड़ा फ्रॉड हुआ है इस कॉन्स्पिरेसी में, कुछ लीगल सलाहकार, उसका हस्बैंड और वो लेडी जो है मिले हुए हैं और सब मिलके उसको जो है एक्सटॉर्ट कर रहे हैं। रिपोर्ट दर्ज नहीं हुई है, बट उन्होंने लीगल सलाहकार के मार्फत फ़ोन करवा कर ये शो कर दिया कि भाई हम रिपोर्ट कटवाएंगे, एफआईआर दर्ज करवाएंगे, तुम्हें जेल भिजवाएंगे, तुम्हें मालूम नहीं है कि कानून जो है महिलाओं के साथ में है। जब भी इस तरह के फ़ोन हमें आते हैं तो हम लोग घबरा जाते हैं कि हम लोग क्या करें, पसीने पसीने हो जाते हैं, क्योंकि हमको लगता है कि अगर इस लड़की ने सारी बातें मीडिया में आउट कर दी या रिपोर्ट लिखवा दी या मुझे जेल हो गई तो मैं बदनाम हो जाऊंगा, मेरा पूरा परिवार जो है बदनाम हो जाएगा और मेरे घर वाले जो रहते हैं हिंदुस्तान में या डिफरेंट डिस्ट्रिक्ट में, तो उनको भी जो है पुलिस हैरान परेशान करेगी और उनको उठा के ले जाएगी और सब कुछ बर्बाद हो गया, अब कुछ नहीं बचा। दो ऑप्शन आपके पास में होते हैं, या तो उनकी ब्लैकमेलिंग का शिकार हो जाओ या आत्महत्या कर लो। दोनों ही ऑप्शन गलत हैं, कभी मत अडॉप्ट करो, क्योंकि आत्महत्या करना केवल और केवल कायर का जो है निशान है। और अगर आप ब्लैकमेलिंग का शिकार हो रहे हो तो इनके जो मंसूबे हैं उनको आप बढ़ावा दे रहे हो, क्योंकि ये चाहते ही आपको एक्सटॉर्ट करना है, आप उनको और बढ़ावा दे रहे हो, तो ऐसा बिल्कुल मत करो। यहाँ पर क्या हुआ था कि रिपोर्ट दर्ज कराए बगैर लड़की ने सबसे पहले करा लिया अपना मेडिकल, और ये बात उस विधिक सलाहकार ने उस लड़के को इन्फॉर्म कर दी। तो लड़के ने एक ही बात उस कंसर्न विधिक सलाहकार से करी कि मैंने कोई भी अपराध नहीं किया है और आप ये जो काम कर रहे हो बिल्कुल गलत है, गैर कानूनी है, और आप मुझे ब्लैकमेल ना करो, मैं ब्लैकमेल किसी भी हालत में नहीं होऊंगा। अगर उसकी जगह आप या कोई आम इंसान होता तो डेफिनेटली एक्सटॉर्शन का शिकार होता, पर वो क्यों नहीं हुआ, उसने क्या क्या दिमाग में बिंदु रखे जिस कारण आज वो सेफ फील कर रहा है, ये आपको बताने वाला हूँ। साथियों, सबसे पहले उसने जो भी एविडेंसेस थी उसको कलेक्ट करी, और प्राइम एविडेंस क्या थी कि वो लड़की के साथ जहाँ जहाँ घूमा उसकी फोटोग्राफ उसके पास में थी। तो उसने क्या करा कि एक एक्सपर्ट की जो है सलाह ली और एक्सपर्ट से उन फोटोग्राफ का जो है कराया वेरिफिकेशन और ये रूल आउट कर लिया कि there is no manipulation और अल्ट्रेशन इन this same. बहुत ईजी वर्क था पर करना पड़ा, करना जरूरी है, क्योंकि जो फोटोग्राफ कोर्ट में आप पेश कर रहे हो ये प्रिंट आउट्स हैं और इनको पेश करने के लिए 65 बी इंडियन एविडेंस एक्ट के प्रोटोकॉल जो है फॉलो करने पड़ेंगे। बहुत ईजी वर्क है, करना पड़ेगा। दूसरी इंपॉर्टेंट बात, जो भी व्हाट्सअप चैटिंग्स थी इनके बीच में, जिसमें लव चैट्स काफ़ी थी और वल्गर जो है मैसेजेस थे, इसको ऑथेंटिकेशन भी उसने उस एक्सपर्ट के मार्फत कराकर 65 बी का प्रमाण पत्र लेकर इन एविडेंसेस को जो है प्रिजर्व कर लिया। तीसरी बात, जब जब उस लड़की का या उसके हस्बैंड का या उस सलाहकार का जो है फ़ोन आया उनको रिकॉर्ड करता चला और इसने एक ही बात कही कि भाई मैंने कोई अपराध नहीं किया है। ये इसने क्यों कहा? क्योंकि देखो हिंदुस्तान में दो चीज़ें हैं जो कि ऑफेंस कंसिडर करती हैं मेजर कैटेगरी के, एक तो है एडल्ट्री और दूसरा है rape. As far as sexual intercourse is concern with a woman who is adult and intercourse is done without her consent and will. Clear है? अगर वो मैरिड नहीं है बट एडल्ट है और वो कॉन्सिक्वेंस जानती है साउंड माइंड की और लंबे टाइम तक वो लड़की के साथ जो है रिलेशनशिप में है, तो उस सिनेरियो में रेप का ऑफेंस जो है कॉन्स्टिट्यूट नहीं होगा। और एक बात जो आपको ध्यान में रखनी है कि consensual sex is not a rape, और अगर sex करते हुए कोई बॉडीली मार्क आ भी गए तो it may be an example of passionate sex, but again it is not a rape. क्योंकि कई बार होता है कि नाखूनों के निशान लग गए या बहुत पैशन में जो है sex कर लिया या बहुत आपने जो है एंजॉय कर लिया, तो लड़की कहती है कि मैंने मेडिकल करा लिया है अब तुम खतरे में हो, तो घबराने की बात बिल्कुल भी नहीं है, it is not a rape. Rape कब होता है कि सिंगल इंस्टेंस में आपने इंटरकोर्स कर लिया है और उसकी कंसेंट नहीं है और उसकी बॉडी में स्ट्रगलिंग मार्क्स हैं।
जबकि अगर ऐसी चीज़ें मिसिंग है तो डेफिनेटली उसका फ़ायदा जो है आपको मिलने वाला है। एक बात विशेष ध्यान रखना, मैं कानून आपको बता रहा हूँ, कानून में समझा रहा हूँ, अगर फॉलोअप कर लोगे तो वहाँ पर कोई दिक्कत आपको नहीं आएगी। अब आते हैं स्टैंड नंबर टू एडल्ट्री के ऊपर। एडल्ट्री किसी ज़माने में ऑफेंस था 497 ipc में, जिसका मतलब क्या है, sexual intercourse with a women who is married, और उसके बाद जानते हुए उसके साथ जो है sex करना। उस सिनेरियो में आपकी कैटेगरी जो है वो एडल्ट्री में होगी, बट सुप्रीम कोर्ट ने स्पेसिफिक कर दिया कि एडल्ट्री अपराध नहीं है, sex करना वुमेन का भी जो है अधिकार है, उसको राइट है to choose the partner of her own choice जिसके साथ वो sex कर सकती है। तो यदि ऐसा अधिकार उसे कानून में है तो इस सिनेरियो में एडल्टर को भी पनिश नहीं कर सकते, ना ही उस वुमेन को कर सकते हैं। अगर हस्बैंड जो है एग्रीव्ड है तो इस सिनेरियो में वो तलाक का केस फाइल कर सकता है on the ground of adultery, but adultery is not offence. और section 497 ipc को जो है अभी अल्ट्रा वायरस कर दिया गया है, तो वो खतरा भी नहीं है। तो कुल मिला के जो ये लोग धमकाते हैं कि हम ऐसा कर देंगे, इनसे डरने की जरूरत नहीं है, एफ आई आर कटाते हैं कटाने दो, आप पुलिस को जो है सारी बातें बताओ, पूरा ज्ञापन सौंपो और उसके बाद हाईकोर्ट चले जाओ क्वेश्चन के अंदर, और डेफिनेटली आपको राहत मिल जाएगी। मैंने ऐसे कई मुकदमे देखे हैं भाई कि जहाँ पर लंबे टाइम तक रिलेशनशिप थे, उसके बाद लड़की ने मुकदमा दर्ज कराया, पर मुकदमा दर्ज कराने से पहले उसने इस तरह की हरकतें करी है, तो कोर्ट कहता है कि आपको जब मुकदमा है विद अल्टीरियर मोटिव है, why you make a delay if the F I R with a great delay, और इस तरह के कार्यक्रम करते हुए एफ आई आर कटा रहे हो, इसका मतलब आप लड़के को ये के प्रकरण रेप मैटर में जो है फंसाना चाहते हो। तो कुल मिला के अगर प्रोसिक्यूशन जेन्युइन नहीं है तो उसका डेफिनेट फायदा जो है आपको मिल जाएगा। तो एंटिसिपेटरी बेल लगाने की बजाय सबसे पहले आप ज्ञापन सौंपें, उसके बाद हाईकोर्ट चले जाएं, और हाईकोर्ट में जो चार सौ बयासी सी आर पी सी की पिटीशन लगा रहे हैं उसमें एक इनबिल्ट रिलीफ भी होती है कि no course of action is to be taken against the concern petitioner और the concern boy. तो साथियों कुल मिला के कानूनी बिंदु हैं, बचाव के बिंदु हैं, अगर फॉलो कर लोगे तो बच जाओगे, नहीं करोगे तो इनके शोषण का जो है शिकार हो जाओगे। और साथियों आपको घुट घुट के नहीं मरना है, आपको ब्लैकमेलिंग का शिकार नहीं होना है, कसम है आपको मेरे भाई। और अगर आप लीगल लड़ोगे, लीगल बात को रखोगे तो आपको राहत भी मिलेगी। कहने की बातें हैं कि राहत नहीं मिलती है, अगर हम एक अच्छा वकील करें, अच्छे तरीके से प्लीड आउट करें, अच्छे तरीके से अपने केस को पुटअप करें और जो भी बातें हम कहें वो अनकॉन्ट्रोवर्टेड हैं, तो निश्चित तौर पर राहत भी मिलती है। कई फैसले जो है उठा के देख लेना। तो आपको केवल सही अंदाज से आर्गूमेंट करना है, आपको अपनी बात को रखना है, निश्चित तौर पर राहत मिलेगी। केवल आपका पाथवे सही होना चाहिए, वो पाथवे क्या था वो मैंने आपको स्पेसिफिक कर दिया है। साथ ही टॉपिक अच्छा लगा, इसने आपको इनलाइटन किया और आपको लड़ने की ताकत दी, तो इसको लाइक और शेयर जरूर करना। इस वीडियो को शेयर करने के बाद मैं इसलिए भी कह रहा हूँ, ऐसे कई लोग हैं जो काफ़ी पीड़ित हैं, उनको समझ नहीं आ रहा करना क्या है, तो ये वीडियो कम से कम उनके लिए एक मार्गदर्शन तो बन जाएगी, तो इसको इसलिए प्लीज़ शेयर जरूर करो। साथियों मिलते हैं एक नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।